नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट वरद और आज हम वापिस आये है एक घमासान वीडियो लेके ये वीडियो में हम बात करेंगे टॉप थ्री नॉन चाइनिस स्मार्टफोन के उपर जो पंदराजार के रेंज में आते हैं जो मैं ब्रैंड्स बताने वाला हूँ वो टॉप फोर थे वैसे इस वीडियो में कुछ नहीं है इस वीडियो में मैं जो टॉप थ्री अंडर 15,000 के रेंज में जो फोन से वह मैं आपको बताऊंगा तो देखते रहना बहुत मज़ा आएगा यह रेंज के स्मार्टफोन के लिए मैंने कई स्पेसिफिकेशन्स डिसाइड किये थे जो मिनिमम होने चाहिए थे हर एक फोन में जो थे 4G RAM और 64G इंटरनल मेमरी मिनिमम चार अजार एमेज के बैटरी और ट्रिपल कैमेरे का सेट अप सो यह लिस्ट के अकॉर्डिंग अपने को तीन सबसे अच्छे तगड़े फोन मिले है जो मैं आपको यह वीडियो में आगे बताऊंगा तो देखते रहना जो पहला फोन है वो है सैंस गैलेक्सी M21 यह बहुत सही फोन है यह 4GB RAM और 64GB इंटरनल मेमरी के साथ आथा है जो हम 512GB तक आराम से एकस्पांड कर सकते हैं इसमें 6000 एमेज की बैटरी आती है मतलब गेम्स खेलना बहुत यूज करना YouTube वीडियो तेखना मोबाइल पे गानी सुनना यह सब करने में आराम से एक से दो दिन मोबाइल चल जाएगा इसमें 6.4 इंच का HD plus AMOLED डिस्पले मिलता है जो बहुत सही है इस मोबाइल को जो प्रोसेसर पावर करता है वो है सैमसन का exonos 6911 octa-core प्रोसेसर जो बहुत अच्छा है इसमें हमें पीछे के साइड triple camera का setup देखने को मिलता है जिसमे 48MP का main camera है इसमें हमें 8MP का ultra wide lens मिलते है और 5MP का depth sensor है इने depth camera मिलता है जिसमें live focus होता है बात करते है इसके front camera की जिससे हम सब लोग must must selfie किस्ते है इसमें 20MP का front camera दिया गया है जो बहुत बहुत सही है back side fingerprint sensor मिलता है face unlock का feature मिलता है और 15 watt का USB type C charger भी मिलता है यह fast charging को support करता है मतलब 1.5 गंटे में phone आराम से charge हो जाएगा और must आप वापिस से इसको use कर सकते हो Samsung Galaxy M21 की cost है 13499 flip card पे अब फिलाल एवेलेबल नहीं है पर कल से जो seal चालू हो रहा है उसमें यह phone एवेलेबल हो सकता है so please look for it अभी हम बात करेंगे next phone जो वापिस Samsung की तरफ से ही है और इस टाइम यह Samsung के A series का है जो है Samsung Galaxy A50 भाई बतलब कभी गभी ऐसा लगता है कि Samsung खुद के साथ ही अपने product में competition कर रहा है M series, A series इतना confusion और इतने सारे उनके products है उसमें से आपको हमने best दिखा यह है जो है so चलो अभी बात करते है Samsung Galaxy A50 के बारे में यह आता है 4GB RAM और 64GB internal memory के साथ इसमें भी 6.4 inch का HD plus display दिया गया है जो Super AMOLED डिस्पले है इसमें 4000 mh की बैटरी आती है आराम से एक दीन तक मोबाइल चल जाएगा इसमें Exynos का 9610 प्रोसेसर दिया गया है जो भी अच्छा प्रोसेसर है अभी बात करते है इसके कैमेरा के बारे में so इसमें भी हमें पीछे के साथ triple camera का सेटप देखने को मिलता है जो जिसमें 25MP का low light camera दिया गया है 8MP का ultra wide camera दिया गया है और 5MP का live focus camera दिया गया है आगे के side इसमें हमें मिलता है 25MP का front facing camera मतलब selfies तो बहुत पगड़े आने वाले है इससे और ऐसा लगता है भी Samsung कुछ दिनों बाद E-series में DSLR ही लगा देगा front facing camera में इस mobile में हमें in display fingerprint scanner भी मिलता है और face unlock का feature भी है ही इसके साथ इसको turbo charging का support है जो 15 watt power adapter इसको power देता है मोबाइल पूरा charge भी फटाक से हो जागा एक तेड़ गंटे में उसका भी कोई टेंशन नहीं यह मोबाइल की प्राइस है 15,000 से थोड़ी उपर यानि 15,400 इंडियान में तो प्राइस के सबसे बहुत सही phone है और देखते हैं अभी यह sale में flip card के sale में यह भी available हो सकता है हम अगले phone के बारे में जो अभी बात करेंगे वह Samsung के तरफ से नहीं है कोई टेंशन मत लो वह है lgw30 pro यह मूबाइल 6.21 इंच के डिस्पले के साथ आता है इसमें 4050 mh के बैटरी देखने को मिलती है पीछे के साथ हमें ट्रिपल कैमेरा देखने को मिलता है जो यह 13MP का प्राइमरी कैमेरा 8MP का वाइड वाइड कैमेरा और 5MP का एफेक्ट दने वाला कैमेरा आगे के साथ हमें selfies वगरा की फोटो वीडियो किचने के लिए मिलता है 16MP का फ्रेंट फेसिंग कैमेरा यह मूबाइल को पावर करता है Qualcomm का Snapdragon 632 काई रो चिप सेट और इसमें हमें HD Plus डिस्पले मिलता है इसमें हमें पीछे के साथ फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है और फ वाश्तर जिंग बिल्कुल सपोर्ट करेगा तो बस आजके वीडियो में इतना ही आपको अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करो शेर करो कमेंट करो और सब्सक्राइब करना मत बूला थैंक्यू फॉर वाचिंग